Hello friends, swagat hai aapka make anything पर। आज हम paneer ki juice wali sabji बना के तैयार करेंगे। Paneer ki sabji बनाने के लिए हम इसके साथ ही इसमें डालेंगे आलू और प्याज को इस तरीके से बड़े साइज़ में काट के, क्योंकि जहाँ ये सब्ज़ी बनती है वहाँ इसी तरीके से इसको फ्राई करके डाला जाता है। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। सेम टेस्ट लाने के लिए मैं भी फ्राई करके डाल रही हूँ, आप चाहो तो इसको स्किप कर सकते हो। प्याज और आलू को दोनों को एक साथ हम फ्राई कर लेंगे। लाइट ब्राउन कलर आने तक हम इसको अच्छे से पका लेंगे। लाइट ब्राउन कलर आने के बाद हम इसको निकाल लेंगे और अपनी सब्जी में ऐड करेंगे। इसके साथ ही हम इसमें मौसमी का जूस ऐड करेंगे। तो हम जितना हमें पानी डालना है उतना हम मौसमी का जूस निकाल के रख लेंगे। आप चाहो तो इसमें अनार का जूस भी ऐड कर सकते हो, किन्नू का जूस भी ऐड कर सकते हो। जो भी आपके पास सीज़न के अकॉर्डिंग अवेलेबल हो वही जूस इसमें डाल सकते हो। अब हम इसका तड़का तैयार करेंगे। तड़का तैयार करने के लिए मैंने घी को गर्म कर लिया है। उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज़पत्ता का बीच में से तोड़ के, और साथ में हम इसमें डालेंगे जीरा। सारी चीज़ों को अच्छे से चटकने के बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को भी मैंने हल्का दरदरा रखा है, बहुत ज़्यादा मैश करके नहीं पीसा है, मतलब बहुत ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं किया है प्याज का। और इनको हम लो फ्लेम पे ब्राउन होने तक भून लेंगे। जैसे ही प्याज भून जाएगा हम इसमें लहसुन और टमाटर की जो हमने प्यूरी बना के रखी थी वो ऐड कर देंगे। इनको भी हम अच्छे से घी छोड़ने तक पका लेंगे और अपने मसाले डाल देंगे। मसाले में मैंने हल्दी, धनिया, नमक, मिर्ची ऐड किया है, ज़्यादा एक्स्ट्रा मसाले नहीं डाले। आप चाहो तो इसमें गरम मसाला वगैरह डाल सकते हो। इसको भी हम भून लेंगे। और इस सब्ज़ी में घी की मात्रा बहुत ज़्यादा रहती है, तो आप चाहो तो इसमें घी बहुत ज़्यादा ऐड कर सकते हो, क्योंकि मैं घर के लिए बना रही हूँ तो मैं घी कम डाल रही हूँ इसमें। और अब हमने जो जूस निकाल के रखा था वो डाल देंगे। जितना हमें ग्रेवी में पानी डालना है उस पानी की जगह हम जूस का यूज करेंगे। ग्रेवी में पानी नहीं डालेंगे हम इसमें बिल्कुल भी, जूस डालेंगे सिर्फ। और इसके साथ ही हम इसमें जैसे ही ग्रेवी में उबाल आ जाएगा हम इसमें जो हमने आलू और प्याज फ्राई करके रखे थे वो डाल देंगे और साथ ही पनीर डाल देंगे। पनीर को हम इसमें कच्चा रखेंगे, फ्राई करके नहीं डालेंगे, कच्चा डालेंगे तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसमें घी भी ऊपर तैरता रहता है, तो हो सके तो आप अगर घी ज़्यादा पसंद करते हो तो इसमें बहुत ज़्यादा घी भी डाल सकते हो, लेकिन मैं घर के लिए बना रही हूँ, बहुत ज़्यादा घी अच्छा नहीं लगता। रेस्टोरेंट वगैरह में इसमें घी बहुत ज़्यादा होता है, तो आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। तो एंजॉय कीजिए आप इस सब्ज़ी की रेसिपी को, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thanks for watching, take care.